नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म डिवाइन स्टडी पर। तो आज भी हम रिवीजन क्लास करेंगे कि Reasoning में जो आपको दिखता होगा कि एग्जाम्स में जैसे क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है ना, तो उसकी रिवीजन क्लास रहेगी। तो इससे आपको ये आइडिया लग जाएगा कि इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। बिल्कुल डिटो सेम वही क्वेश्चन करेंगे जो एग्जाम्स में आए हैं। अभी हाल ही में आपने Reasoning के क्वेश्चन देखे भी होंगे कि ऐसे सवाल एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है जी। तो जो भी इस चैनल पर नया है प्लीज़ फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अगर पसंद आएगी तो इसको लाइक भी कर लेना और शेयर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए भाई शुरुआत करते हैं। देखिए भाई, एक तरीके से रिवीजन क्लास रहेगी, जिसको आता है, जिसको नहीं भी आता उसके लिए भी कोई दिक्कत नहीं है, जिसको जिसने कोई फर्स्ट टाइम भी कर रहा होगा तो उसके लिए भी इजी ही रहेगा, ऐसा नहीं है कि आपको समझ नहीं आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम उठा लेते हैं क्वेश्चन रैंकिंग का। तो रैंकिंग का एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है और जितने टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं ना वो मैं सारे करवा दूंगी रैंकिंग में, ठीक है। अभी हम रैंकिंग वाला टॉपिक मैंने करवा भी दिया था पूरा स्टार्टिंग से लेकर एंड तक। अब उसमें थोड़ा सा हाई लेवल भी मैं करवाने वाली हूँ, क्योंकि अभी हाल ही में देखा जाए तो कुछ हाई लेवल के क्वेश्चन पूछे गए थे Reasoning में, है ना। पजल देखी होगी आपने, पजल का मैं अलग से सेशन लूंगी जिसमें पूरे की पूरी पूरी क्लास जो रहेगी वो सिर्फ और सिर्फ पजल की रहने वाली है, ठीक है। तो देखिए आज जो हम अभी बता देती हूँ मैं रैंकिंग में, रैंकिंग में आपने क्वेश्चन देखा होगा जिसमें कि अगर बात करें कि इंटरचेंज वाली जो बात होती है, अपनी सीट को इंटरचेंज करते हैं, अदला बदली करेंगे ना सीट को, उसके बाद किसकी क्या पोजीशन हो जाएगी वो पूछ सकते हैं। हाँ, क्लास में कुल बच्चे कितने होते हैं ये पूछ सकता है। तो सभी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं, तो क्लास को अच्छे से देखिएगा। देखिए भाई, रैंकिंग के बेसिक अगर आपने पढ़ना है तो आप पीछे देख सकते हो जो प्रीवियस क्लासेस है हमारी, बाकी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिख जाएगा कि रैंकिंग की क्लासेस आप वहां से भी डायरेक्ट देख सकते हो। तो देखिए, एक तो अदला बदली वाला करेंगे, उसके बाद एक हाई लेवल वाला क्वेश्चन भी मैं करवा दूंगी। अदला बदली वाला देखो, मान लो दो बच्चे हैं, ठीक है, तो उन दोनों का आपस में वो क्या करेंगे, सीट जो है वो इंटरचेंज करेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल ले लो कोई भी, कि मान लो ये है हमारा रलदू है, ठीक है, और ये कि हमारा क्या हो जाएगा, गुग्गू हो जाएगा। तो क्लास में ये दो बच्चे बैठे हैं, उसके बाद इनकी वो पोजीशन बताएगा, ठीक है। क्वेश्चन में क्या बोलेगा कि दो दोस्त हैं रलदू और घुग्गू। रलदू का स्थान लेफ्ट साइड से अगर उल्टे हाथ की तरफ से बात करें तो पंद्रहवां है, कौन सा, फिफ्टींथ है। उसके बाद अगर बात करें राइट हैंड साइड से, उस तरफ से अगर गिनने बैठे घुग्गू को, तो इसकी पोजीशन कौन सी आएगी, इसकी पोजीशन दसवीं है, ठीक है। तो क्वेश्चन में ऐसे डायग्राम बनाकर नहीं देगा, वो ये बोलेगा कि रलदू का स्थान, एक पंक्ति में रलदू का स्थान बाएं तरफ से लेफ्ट साइड से पंद्रहवां है और घुग्गू का स्थान दाएं तरफ से राइट साइड से कितना है, दसवां। फिर एक लाइन में और बताएगा क्या कि अगर रलदू को घुग्गू की जगह बिठा दिया जाए तो जब घुग्गू की जगह पे आ जाएगा कौन, रलदू, तो रलदू का स्थान किस तरफ से, बाएं तरफ से लेफ्ट साइड से कितना हो जाएगा, पहले पंद्रह था अब बीस हो गया। तो बताओ क्लास में कुल बच्चे कितने आएंगे। तो जिसने भी इस टॉपिक को अच्छे से किया होगा वो डेफिनेटली इसका आंसर दे देगा। सेम यही क्वेश्चन आपको पेपर में देखने को मिला होगा। देखिए बस जो पैटर्न था वो बिल्कुल सेम था। हाँ स्टेटमेंट थोड़ी बहुत यूँ अलग हो सकती है, पंद्रह की बजाय यहाँ कुछ दे देगा, दस की बजाय यहाँ कुछ दे देगा और यहाँ बीस की बजाय कुछ और दे देगा, ठीक है। पैटर्न बिल्कुल सेम ऐसा आएगा, ध्यान से सुन लेना इस क्वेश्चन को। पहले क्वेश्चन दोबारा सुन लो। रलदू का स्थान उल्टे हाथ की तरफ से पंद्रहवां है, गुग्गू का स्थान सीधे हाथ की तरफ से राइट साइड से दसवां है, और रलदू को अगर गुग्गू की जगह बैठा दिया तो उल्टे हाथ से ही रलदू का स्थान कौन सा बीसवां हो जाएगा। तो क्लास में कुल बच्चे बताने हैं। इसके अलग अलग तरीके हैं, जो मेथड आपको बिल्कुल ईजी लगे आप वही अपनाना, ठीक है। अब देखिए कैसे कर सकते हो आप इसको। एक चीज आपके दिमाग में आ रही है, घुग्गू है दसवें स्थान पर, ठीक है। घुग्गू का स्थान हमें सीधे हाथ से पता है। अगर हमें एक ही इंसान का दोनों तरफ से पोजीशन पता लग जाए तो क्या करेंगे, दोनों को जोड़कर एक घटा देते हैं हम, ठीक है। तो कैसे करेंगे, यहाँ से इसका दसवां स्थान है तो इस तरफ से इसका स्थान देखना है घुग्गू का। अब हमें पता है रुड़दू जब घुग्गू की जगह जाकर बैठा, इसका मतलब हुआ क्या, देखो भाई ये इसकी जगह ही तो आकर बैठा है ना, अब इसकी जगह आकर बैठेगा तो क्या हो जाएगा, ये इसी का स्थान तो हमें पता लग जाएगा इस हाथ की तरफ से, मतलब घुग्गू का स्थान हमें इस तरफ से पता लग गया दसवां, इस तरफ से कितना हुआ बीसवां हुआ। तो कुल बच्चे कितने हो जाएंगे, दोनों को जोड़कर एक घटा दो या फिर क्या करोगे एक कम जोड़ दो, तो बीस और दस कितना होगा तीस, तीस में से एक कम कर दिया उनतीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा उनतीस आपका आंसर आ जाएगा। और किस तरीके से कर सकते थे, अब देखिए एक चीज सोचिए, पंद्रह से इसका स्थान बीसवां हुआ, किसका, रलदू का पंद्रह से बीसवां स्थान हुआ, मतलब बीच में कितने बच्चे बैठे होंगे। अगर देखो पंद्रह से बीस, अगर आपको लगा होगा कि क्या पांच बच्चे बैठे हैं या चार बच्चे बैठे हैं, पहले हम चार बच्चे बैठाकर देखते हैं। फिर देखो पंद्रहवां था, सोलहवां, सत्रहवां, अठारहवां, उन्नीसवां और ये बीसवां, यहाँ आकर बीसवां बन जाएगा। इसका मतलब हुआ क्या कि बीच में चार बच्चे बैठेंगे। अब देखा जाए तो कितने जुड़े थे, पंद्रह से बीस, पांच जुड़ा था ना, पांच जुड़े हैं, लेकिन बीच में कितने बच्चे बैठेंगे, चार बच्चे बैठ जाएंगे यहाँ बीच में, ठीक है जी। तो चार बैठा दिया, तो हमें ये दिख रहा था पंद्रह से बीस हुआ, यहाँ चार बच्चे बैठे हैं, पंद्रह ये हो गए, यहाँ तक पंद्रहवां स्थान है, चार बच्चे ये हो गए, और इधर से इसका दसवां था, तो तीनों को जोड़ दो, पंद्रह और चार और दस कितना होगा, पंद्रह और दस पच्चीस, पच्चीस और चार उनतीस, तो सीधा सीधा इसका आंसर यहाँ से भी उनतीस आ सकता था। अब देखिए और वो क्या पूछ सकता है, और वो ये पूछ सकता है कि घुग्गू अगर रलदू की जगह आएगा तो बताइए सीधे हाथ की तरफ से फिर घुग्गू का स्थान कौन सा हो जाएगा। तो पहले कौन सा था जी, पहले था दसवां। अब होगा क्या, ये किसकी जगह आ जाएगा, इधर आ जाएगा। तो देखिए उधर से इधर आ रहा है तो पोजीशन तो आगे बढ़ेगी ना, कितनी बढ़ेगी, जितना रलदू इधर आकर बढ़ा है उतना ही तो ये आकर बढ़ेगा। अब मैं बोलूँ कि आपको मेरी जगह आना है तो इसका मतलब क्या होगा, जितने कदम आप मेरे तक यहाँ आकर चलोगे उतने कदम में तो मुझे आप तक जाना पड़ेगा, ठीक है ना। तो सेम जितने स्टेप्स होंगे सेम के सेम वैसे ही हम ऐड कर लेंगे, ठीक है। इसका मतलब रलदू पंद्रह से बीस कितना जुड़ा, पांच, तो करना क्या होगा, गुग्गू दसवां स्थान था, पांच जोड़ दो कितना आ जाएगा, पंद्रह, तो मतलब उसका स्थान पंद्रहवां आ जाएगा। तो ये सारे क्वेश्चंस इसमें बन जाएंगे, ठीक है।
पहला सवाल तो यही बनता है कि बताओ क्लास में कुल बच्चे कितने हैं। तो एक इंसान का दोनों तरफ़ से पोजीशन पता लग गई, दोनों को जोड़ो और एक घटा दो तो आ जाएगा टोटल नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स। वो ये भी पूछ सकता है कि आप ये बताओ कि बीच में कितने बच्चे बैठे हैं, तो बीच में कितने बच्चे बैठे होंगे इसके लिए क्या करोगे, देखो कितना बड़ा है, जितना बढ़ा उसमें से एक कम करना पड़ेगा, ठीक है ना। जैसे पंद्रह से बीस हुआ था, पाँच बढ़ा था ना, तो पाँच ऐड नहीं होंगे, चार ऐड होंगे, ये हमने डिस्कस भी कर लिया था, ठीक है, कर लोगे जी, ठीक है, ऐड। और दूसरी बात वो भी पूछ सकता है कि अगर इसका स्थान यहाँ आने के बाद बीसवां हुआ था तो इसका स्थान वहां जाने के बाद कितना हो जाएगा, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा भाई, ठीक है ना, इतना ही आने वाला है ये। चलिए फिर और डिस्कस करते हैं। इसमें थोड़ा सा ना हाई लेवल मैं करवाती हूँ, अभी जो पेपर में पूछा गया था उसमें क्या था जी, देखिए उसमें था कि मान लो क्लास में एक परीक्षा का आयोजन करवाया गया, ठीक है, क्लास में एक परीक्षा हुई, उस परीक्षा में हुआ क्या कि बच्चों का रैंक निकाला गया, ठीक है, बच्चों का रैंक निकाला गया। अब उसका रैंक निकालने के बाद उसने क्या बताया कि मान लो राम का रैंक या राम का स्थान श्याम से पांच स्थान आगे है। बस ये लाइन किसी को समझ आ गई ना, इसका मतलब सवाल हो जाएगा पूरा। राम का स्थान श्याम से पांच स्थान आगे है, मतलब राम श्याम से पांच स्थान अच्छा कर रहा है वो, ठीक है, पांच पोजीशन उसकी आगे है। उसके बाद बताया कि श्याम का स्थान, श्याम का स्थान नीचे से बीसवां है, ठीक है, और कुल बच्चे क्लास में कितने हैं जी, पैंतालीस, ठीक है। तो आपको बताना ये है कि राम का ऊपर और नीचे दोनों तरफ से कितना स्थान आ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन दोबारा सुन लो। राम का स्थान श्याम से पांच स्थान आगे है, श्याम का स्थान नीचे से बीसवां है और कुल बच्चे क्लास में पैंतालीस हैं, तो बताओ राम का ऊपर से स्थान और राम का नीचे से स्थान कितना हो जाएगा। ऐसा सवाल आपने देखा भी होगा, पेपर में अभी आया था। तो इसके लिए आपको क्या क्या चीज़ें पता होनी चाहिए, इसके बाद एक क्वेश्चन और करवा दूंगी, फिर बिल्कुल दिमाग खुल जाएगा कि हाँ इसमें इस तरीके से चीज़ें चल रही होंगी, ठीक है। तो चलिए देखिएगा इसमें होगा क्या, आप अपनी तरफ से ट्राई करो, मैं अपनी तरफ से देखती हूँ आपको कैसे करवाना है, ठीक है। राम का स्थान श्याम से पांच स्थान आगे है बच्चों, तो क्या आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि राम यहाँ आएगा एक दो तीन चार और फिर पांचवें नंबर पे श्याम आएगा। क्यों? क्योंकि श्याम ये है तो पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा, पांच स्थान आगे है ना, मतलब बीच में चार बच्चे बैठे होंगे। ये चीज अगर समझ आ गई तो क्वेश्चन सोल्व इजीली हो जाएगा। अदरवाइज बच्चे क्या करते हैं, पांच बच्चे बीच में ही बैठा देंगे, क्वेश्चन वहीं गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये गलती नहीं करनी है। उसके बाद उसने क्या इंफॉर्मेशन दी कि श्याम का स्थान, ये रहा श्याम का स्थान, नीचे से बीसवां है, क्या एक बात समझ पा रहे हो? क्या नीचे उन्नीस बच्चे बैठे होंगे, उसके बाद ये शाम का बीसवां स्थान। क्लास में कुल बच्चे पैंतालीस, क्लास में कुल बच्चे पैंतालीस हैं। तो बताओ राम का ऊपर और नीचे से स्थान, दोनों तरफ़ से स्थान बताना है। अब एक चीज देखो, राम का स्थान हम नीचे से तो सीधा ही बता सकते हैं। कैसे? श्याम का स्थान यहाँ बीसवां था तो राम का स्थान बताना है, तो इक्कीसवां, बाईसवां, तेईसवां, चौबीसवां और पच्चीसवां। नीचे से तो राम का स्थान पच्चीसवां आ जाएगा, नीचे से राम का स्थान पच्चीसवां आ जाएगा। क्यों? क्योंकि नीचे से हमें श्याम का स्थान पता है कि बीसवां है, तो जोड़ दो ना, इक्कीसवां, बाईसवां, तेईसवां, चौबीसवां, पच्चीसवां, सीधा आ गया। अब हमें ये पता करना है कि ऊपर से राम का स्थान कितना हो जाएगा। इसके लिए हमें क्या करना होगा भाई, हमें कुल बच्चे पता होना चाहिए। हमें कुल बच्चे पता है पैंतालीस और एक तरफ से स्थान पता है राम का पच्चीस है, दूसरी तरफ से स्थान बताना है। कैसे करोगे? पच्चीस, पैंतालीस में से पच्चीस घटाओ, पैंतालीस में से पच्चीस घटाओ, वो वैल्यू क्या आएगी वो देखना भाई। देखो पैंतालीस में से पच्चीस घटाना है, कितना बचेगा? बीस। ठीक है, अब 20 बचा, ये 20 बच्चे कौन से हैं? ये 20 बच्चे वो हैं जो ऊपर से होंगे, तो 20 बच्चे ये ऊपर से होंगे। इसका मतलब ये देखो भाई, इसका स्थान फिर हो कौन सा जाएगा? ऊपर से। हमें ये पता है हमारे पास कुल बच्चे कितने थे? 45 थे, और उस 45 में से ये हमने क्या किया कि ये 25 माइनस कर दिया। 45 में से ये 25, 25वां स्थान इसका नीचे से था, ये 25 माइनस कर दिया, मतलब इसके ऊपर 20 बच्चे बच गए। अब 20 बच्चे यहाँ बच गए ना, ऊपर से स्थान तो 21वां हो जाएगा, फिर ऊपर से स्थान इक्कीसवां हो जाएगा, तो ऊपर से स्थान इक्कीसवां और नीचे से स्थान कौन सा? पच्चीसवां। बताओ ये चीज आ गई समझ में? आ गई होगी ना? अगर किसी को लग रहा है कि रिपीट करो तो वो एक बार वीडियो को दोबारा से देख लीजिएगा, समझ आ जाएगा। ठीक है, चलिए अब थोड़ा सा इसको और मैं घुमा कर दे देती हूँ कि और इसमें कैसा सवाल आ सकता है। सेम ऐसे क्वेश्चन आपने एग्जाम में देखे भी होंगे भाई। ठीक है, तो देखो भाई इस बार हल्के में हमने नहीं लेना है, तैयारी हमने अच्छी करके जानी है। ठीक है, कर लोगे तैयारी अच्छे से? अब देखो करोगे क्या, मान लो हमारे पास है राम और सीता। ठीक है, क्या है? राम है और सीता है, तो उसमें क्या हो जाएगा भाई, राम और सीता में मान लो इनका आपको बता दिया कि जो राम है उनका स्थान, राम का स्थान सीता से, सीता से क्या होगा भाई, राम का स्थान सीता से तीन स्थान पीछे है भाई, तीन स्थान हम्म पीछे है। ठीक है, मतलब जो उसकी रैंक है वो क्या हो जाएगी भाई, तीन जो पोजीशन होगी ना वो पीछे हो जाएगी उसकी। ठीक है, तो अब देखिए भाई, मतलब सीता माता जो क्या है भाई, मतलब सीता वैसे आप लड़की का नाम भी कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि आपको भगवान से रिलेट करना हो। ठीक है, इसका मतलब जो सीता की पोजीशन है वो राम से इसमें अच्छी है कहीं ना कहीं, कितना, तीन स्थान। अब उसने इन्फॉर्मेशन क्या दी, इस पर वो कुल बच्चे नहीं बताएगा, कुल बच्चे ना बताकर उसने क्या बताया कि नीचे से नीचे से उसने राम का स्थान बता दिया। किसका? नीचे से राम का स्थान उसने बताया कितना? बीसवां। नीचे से राम का स्थान बीसवां है। उसके बाद उसने और क्या बताया? ऊपर से किसका? सीता का स्थान। किसका? सीता का स्थान कितना? ऊपर से सीता का स्थान कितना जी? पंद्रहवां हो जाएगा। अब सवाल ध्यान से सुनो, सवाल में उसने क्या पूछा होगा? सवाल में वो ये पूछ सकता है कि बताओ राम का, इसने नीचे से बता रखा था तो राम का ऊपर से पूछ सकता है, ठीक है, या फिर क्या पूछ सकता है वो? सीता का नीचे से, सीता का नीचे से स्थान बताओ, कुछ ही पूछ सकता है। क्यों? क्योंकि हमें सीता का ऊपर से स्थान इसने बताया हुआ है तो वो नीचे से पूछ सकता है। और ऐसे ही अगर हम बात करें राम का नीचे से स्थान बताया तो वो ऊपर से पूछ सकता है। तो इसके लिए अब थोड़ा सा आप दिमाग लगाइएगा, कैसे करोगे क्वेश्चन को। देखो, राम का स्थान सीता से तीन स्थान पीछे है, मतलब वो नीचे आएगा, राम इधर आएगा, सीता कहाँ आएगी? सीता जी यहाँ। लो जी, अब नीचे है पीछे है, इसका मतलब तो क्या होगा, रैंक थोड़ा सा नीचे आएगा ना, पोजीशन नीचे जाएगी। तो दो, एक, दो, तीन, तीन स्थान ऐसे नीचे करना है। उसके बाद उसने क्या बोला, नीचे से राम का स्थान बीसवां। नीचे से अगर बात करो ये स्थान बीसवां किनका, राम का, ठीक है, राम का नीचे से स्थान आपको पता है बीसवां है। वैसे ही ऊपर से सीता का स्थान बता दिया, किसका, सीता का, कितना है जी, ऊपर से सीता का स्थान पंद्रहवां है। ऊपर से सीता का स्थान पंद्रहवां है। और भी क्या घुमा फिरा के वो पूछ सकता है, वो सभी हम डिस्कस कर लेंगे। अब देखो, राम का ऊपर से स्थान पूछा है, आँख बंद करके निकल जाएगा, कुछ भी जरूरत नहीं है भाई। सीता का हमें ऊपर से पंद्रहवां पता है, तो यहाँ था तो सोलहवां, सत्रहवां, अठारहवां, मतलब राम का ऊपर से कौन सा, अठारहवां। वैसे ही बात करें सीता का नीचे से कौन सा आ जाएगा, ये बीसवां था, इक्कीसवां, बाईसवां और ये तेईसवां आ जाएगा। ये तो बिल्कुल सिंपल सवाल हो गया, ठीक है। अब सोचो कि वो और घुमाकर पूछ सकता था, अगर उसने ये ना बताया होता कि सीता का ऊपर से स्थान ये है, अगर उसने ना बताया होता कि ये स्थान ये है, उसने ये बता दिया होता कि राम का ऊपर से स्थान बीसवां, राम का नीचे से स्थान भी बीसवां, राम का ऊपर से स्थान भी बीसवां। उसके बाद और ये बताया हो, बता रखा था कि जो राम का सीता से तीन स्थान पीछे है। अब बताओ सीता का स्थान ऊपर से कितना हो जाएगा, सीता का स्थान ऊपर से कितना हो जाएगा। तो इसको भी ऐसे कर सकते हो भाई, कैसे कि ये बीसवां स्थान है, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा, उन्नीसवां, ये अठारहवां और ये सत्रहवां, ऐसे कर लोगे, ठीक है। अब उसके बाद क्या होगा, ये ऊपर से स्थान, अब नीचे से स्थान देखना है तो बीसवां, इक्कीसवां, बाईसवां और तेईसवां निकल जाएगा। तो किसी भी तरीके से सवाल आ जाए आपको इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है, इजीली आप इस क्वेश्चन को कर पाओगे। मतलब क्या ये चीज़ आगे समझ में, ऐसा सवाल आया हुआ था भाई, है ना, तो ऐसे क्वेश्चन देख के घबराना नहीं है भाई, इनको करना है।
और बच्चे कहाँ मार खाते हैं? और बच्चे खाते हैं मार ब्लड रिलेशन में। रक्त संबंधी जो सवाल आते हैं, समझ आ जाता है कि कैसे बनेगा। दिक्कत कहाँ आएगी? सवाल जो पूछा जाता है कि वो उसका क्या लगता है, उसको ही आंसर गलत पढ़ लिया जाता है, तो वो गलत पढ़ने के बाद तो भाई कुछ रहा ही नहीं। अब क्वेश्चन जो गलत पढ़ लोगे, ठीक है, समझ नहीं आ पाएगा तो फायदा क्या होगा। अब देखिए सवाल क्या है, मान लो ए है वो क्या है, बी का भाई है, ए बी का भाई है। उसके बाद जो बी है वो क्या है, सी की माता है, बी है वो सी की माता है। जो डी है वो क्या है, बी का पति है भाई, जो डी है वो बी का पति है, ठीक है जी। उसके बाद और क्या हो जाएगा, अगर मान लो ई है, ठीक है ना, अगर ई दे रखा है उसने क्या, ए का पुत्र, ए का पुत्र दे दिया, ठीक है जी। उसके बाद उसने बताया कि एफ जो है वो ई की बहन है, एफ ई की बहन है। तो सबसे पहले तो आपने करना क्या है, इसका डायग्राम बनाना है। क्या करोगे, इसका डायग्राम बना लो। अगर आपको ट्री डायग्राम आता है तो इजीली क्वेश्चन आपके सोल्व हो जाएंगे। देखिएगा ए बी का भाई है भाई, बना लो, ए हो जाएगा भाई किसका, बी का। अगर डीप में करना है तो ये पूरा का पूरा टॉपिक हमने पहले डिस्कस किया हुआ है, पूरा टॉपिक हमने डिस्कस किया था, वो वीडियो देख लेना भाई इसकी, ठीक है। बी सी की माता है, माता है तो माइनस किसकी, सी की, ये लो जी। उसके बाद डी है वो क्या हो जाएगा, बी का पति हो जाएगा। कौन, डी। अभी देखो ये पत्नी है तो ये पति बन जाएगा जी, बन गया, ठीक है। बीच में तीर चलाने हैं, बताया था कैसे याद रख लोगे। उसके बाद ई है वो ए का पुत्र है, ए का पुत्र हो जाएगा कौन, ई पुत्र हो जाएगा तो प्लस। ऐसे ही एफ है वो ई की बहन है, तो एफ है वो ई की बहन है, दिख रहा है ना, ठीक है। अब देखिए सवाल क्या पूछा जाएगा, सवाल को ध्यान से सुनना है, देखते हैं कि इसका बिल्कुल सही जवाब कौन देगा। सवाल, पहला सवाल क्या कहता है बताइए, ए का सी से क्या संबंध है। सवाल है ए का सी से क्या संबंध है, देखते हैं कौन इसका बिल्कुल सही जवाब देने वाला है। तो थोड़ा सा ना इसको ध्यान से सुनना होता है, थोड़ा सा ध्यान से आपको चीजें क्लियर होनी चाहिए। देखो ये पूरा क्वेश्चन पढ़ लिया, डायग्राम आपने बना लिया, बता दोगे सब कुछ कौन कैसे क्या हो रहा है, लेकिन जब सवाल पूछा जाएगा कि वो उसका क्या लगेगा, बस गलती वहीं हो जाती है और पूछा भी वही सवाल जाता है, है ना। वो ये थोड़ा ना कहेगा डायग्राम बनाओ। तो ए का सी से क्या संबंध है भाई, ए का सी से संबंध मतलब इस लाइन का मतलब क्या होता है, ए का, ए का, ठीक है, इसको ऐसे लिख लेना, ए का मतलब जिसके साथ का लगा हुआ है ना, तो ये बताना है कि वो उसका क्या लगेगा, कि ए क्या लगेगा सी का, तो ए क्या लगेगा भाई सी का, ये माता है, माता का भाई, माता का भाई क्या हो जाएगा, मामा हो जाएगा। इंग्लिश में अंकल बोल सकते हो, हिंदी में क्या बोलोगे, मामा हो जाएगा। मम्मी का भाई मामा, ठीक है जी, मम्मी का भाई मामा। अब अगर सवाल में ये आया होता, बताओ सी का डी से क्या संबंध है, सी का डी से क्या संबंध है। अब आपको ये बताना है। अब आपको देखना है कि इसका आंसर कौन बिल्कुल सही देने वाला है, अभी देखते हैं, ठीक है ना। देखो इसमें हो क्या रहा है, सी हमें पता है कि नीचे है, ठीक है। सी का संबंध बताना किससे है, डी से बताना है जी, सी का संबंध डी से बताना है। तो एक चीज सोचिए, हमें ये ही नहीं पता कि सी प्लस है या माइनस है। अगर प्लस होता तो मेल होता, माइनस होता तो फीमेल होता। अब हमें पता ही नहीं वो मेल है या फीमेल है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, can not be determined. Hindi में बोलोगे बता नहीं सकते, ठीक है जी, कर लोगे। देखिए अब जाओगे ऑप्शन पे, मान लो ऑप्शन में सी एंड डी नहीं दिया तो वो ऑप्शन में आपको क्या देगा। हमें पता है कि ये, ये माता पिता है और ये बच्चा है, तो ये लड़का हो सकता है, लड़की हो सकती है, पुत्र या पुत्री हो सकता है, ठीक है। ऑप्शन मान लो ए ऑप्शन पुत्र मिलेगा, बी ऑप्शन पुत्री मिलेगा, सी ऑप्शन मिलेगा ए या बी, ठीक है, और डी मिलेगा कि नन, कोई नहीं। तो इस केस में किसके साथ जाओगे, इस केस में जाओगे सी के साथ कि ए या बी, या तो पुत्र होगा या फिर पुत्री होगी। अब मान लो उसने ये नहीं दिया, ए या बी नहीं दिया, नीचे लिख दिया नन और यहाँ लिख दिया C and D, can not be determined, Hindi में बोलेंगे बता नहीं सकते। उस केस में आएगा कि बता नहीं सकते, ठीक है। तो ऑप्शन के साथ जाओगे, जो ऑप्शन में आपको ठीक लगेगा आपने वही ऑप्शन करेक्ट करना है, ठीक है भाई, समझ जाओगे। हम चलो आगे बढ़ते हैं फिर। अब एक अगर बात करें कि चित्र को देखने वाला सवाल आता है, जिसमें अभी हाल ही में आया भी था, अगर हम बात करें हरियाणा पुलिस का पेपर था, है ना, उसमें पूछा भी गया था, लेकिन उसमें काफी बच्चे गलती करके आए थे। हालाँकि उसमें थोड़ी मिस्टेक भी थी। मिस्टेक क्या थी, जो हिंदी मीडियम में था ना, उसमें जो क्वेश्चन पूछा हुआ था वो अलग था, इंग्लिश मीडियम में जो क्वेश्चन था उसका अलग था, ठीक है। इंग्लिश मीडियम में तो कुछ नहीं होता, अगर आपने ये देखना हो ना कि कौन किसका क्या लगेगा, आप कंफ्यूज होते हो कि किसमें जैसे उसका उससे क्या संबंध है, आपको नहीं पता लगता कि कौन सा किसके क्या लगेगा। इंग्लिश का मीडियम वाला देखो, उसमें लिखा होगा, जैसे मान लो ए का बी से, है ना, क्या संबंध है, इंग्लिश में लिखा होगा how is A related to B. English में आएगा how is A related to B, मतलब ये पहले वाला बताना है कि दूसरे वाले का क्या लगेगा, बस। इंग्लिश में तो और कुछ वो घुमा ही नहीं सकता। हाँ, हिंदी में बोल सकता है कि ए का बी से क्या संबंध है या फिर बी से ए का क्या संबंध है, घुमा देगा, ए का बी से या बी से ए का, है ना। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना। इंग्लिश वाला देख लो, how is A related to B, इसका वो कुछ चेंज करेगा ना, इंग्लिश तो इंग्लिश आएगी ना, तो पहले वाला दूसरे वाले का क्या लगेगा, बस ये देख लेना, ठीक है, कंफ्यूजन नहीं आएगी। चलो फिर अब बताओ मुझे अगला सवाल, तस्वीर वाला देख लेते हैं, इशारे वाला देख लेते हैं। इशारे वाला आता है ना कि एक लड़की ने एक लड़के की ओर या फिर एक लड़के ने एक लड़के की ओर, ठीक है, इशारा करते हुए ये बोला वो बोला, ठीक है। चलो देखते हैं अभी कौन इशारा कर रहा है, लड़का करेगा। एक लड़का है, ठीक है, वो इशारा करेगा। एक लड़के ने लड़की की ओर इशारा करते हुए कहा कि वह मेरे ससुर की इकलौती, ससुर की इकलौती पुत्री की पुत्री है भाई, ठीक है ना, ससुर की इकलौती पुत्री की पुत्री है। बस यहाँ तक तो आप समझ जाओगे। फिर सवाल क्या पूछा जाएगा? सवाल पूछा है कि बताओ लड़के का लड़की से क्या संबंध है, लड़के का लड़की से क्या संबंध है भाई, ठीक है। तो बच्चा गलती यही करता है कि लड़के का लड़की से क्या संबंध है, इसमें वो ये नहीं समझ पाता कि लड़के का बताना है कि लड़की का बताना है, है ना। तो बस भाई करना कुछ नहीं है, लड़के के साथ है ना का, लड़के का मतलब लड़के का लड़की से क्या संबंध, मतलब लड़का क्या लगेगा उस लड़की का। अब देखो भाई, एक लड़के ने लड़की की ओर इशारा करते हुए कहा कि वह मेरे, देखिए जो बोलता है ना उसको पकड़ लो, बोल कौन रहा था या इशारा कौन कर रहा था, लड़का कर रहा था ना, लड़के ने लड़की की ओर, तो यहाँ लिख लो लड़का, इसको करो इस बॉक्स के अंदर बंद, ठीक है। जो बोलता है उसको बॉक्स में बंद कर लेंगे, जो इशारा करेगा उसको बॉक्स के अंदर बंद कर लेंगे। उसके बाद जहाँ से सवाल में मेरे से शुरुआत होगी ना, वहाँ से क्वेश्चन को शुरू करना है, जहाँ मेरे आता है वहाँ से शुरुआत करना। तो देखो उसने कहा कि वह मेरे, मतलब इस लड़के के ससुर। अब ससुर कौन होगा भाई, इसकी जो पत्नी होगी, लड़के की कोई पत्नी होगी, उसका पिता होगा, ठीक है, वो इसका क्या हो जाएगा, ससुर लड़के का। ससुर की इकलौती पुत्री। अब देखो भाई एक ही बेटी है उसकी, तो बेटी वो कौन होएगी, इसकी पत्नी होएगी, ठीक है, यहाँ लिख लो पत्नी, इसकी पत्नी होएगी, ठीक है। इकलौती पुत्री की पुत्री है, अब इस पत्नी की भी पुत्री, मतलब इसकी भी तो पुत्री होगी, इन दोनों की ही तो पुत्री हो जाएगी। अब सवाल में क्या पूछा गया था, लड़के का लड़की से क्या संबंध, मतलब ये लड़का इस लड़की का क्या लग रहा है, इस पुत्री का क्या लगेगा, पिता लग जाएगा। तो आंसर क्या आ जाएगा, पिता लग जाएगा, ठीक है ना। अब मैं वैसे तो ये क्वेश्चन बिना कॉपी पेन के होते हैं, माइंड में भी कर सकते हो। जैसे देखो इस लड़के ने बोला, इशारा करते हुए कहा कि वह मेरे ससुर, अब लड़के का कोई ससुर है भाई, ठीक है, उसकी बीवी का पिता है, उसकी इकलौती पुत्री, अब ससुर की इकलौती पुत्री होगी तो मतलब उसकी पत्नी होगी, उसकी भी क्या हो जाएगी पुत्री। अब उसकी बीवी की पुत्री मतलब उसकी खुद की पुत्री होगी, इसका मतलब वो क्या लगेगा, पिता लगेगा, और वो उसकी बेटी हो जाएगी, ठीक है। तो बिना कॉपी पेन हो सकता है, बट फिर भी अगर आपको लगे कि इतना घुमा फिरा के कोई क्वेश्चन दे रखा है तो उसको इस तरीके से बनाकर देख लेना, आपका सवाल बहुत जल्दी बन जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं कि और किस तरीके से सवाल आते हैं जहां आप उलझते हैं।
अब कोडिंग डिकोडिंग के कुछ सवाल आते हैं, जैसे एग्जाम में एक बार पूछा गया था कोडिंग डिकोडिंग में क्या कि मान लो पेंसिल को, किसको, पेंसिल को, अगर पेंसिल को बोला जाता है, थोड़ा सा इसे चेंज था क्वेश्चन, ठीक है, वैसे मैं बता देती हूँ क्योंकि कुछ बच्चों ने कर रखा है ये, ठीक है, बट देखते हैं कि कौन सा बच्चा इसको आंसर बता पाएगा। तो इरेजर को क्या बोला जाएगा? अगर पेंसिल को ये बोला जाता है, अगर पेंसिल का कोड ये होगा तो बताइएगा कि इरेजर का क्या कोड हो जाएगा, इरेजर का क्या कोड हो जाएगा, बताओ ये फटाफट से बताओ, फटाफट से कमेंट करो। तो एक चीज आपको दिख रही होगी, कुछ बच्चे इसमें दिमाग लगाएंगे, अच्छा पी का नंबर इतना होता है, है ना, उसके बाद एल आ गया, ये आ गया, वो आ गया, इसमें ऐसा कुछ था ही नहीं। काफ़ी बच्चे ऐसे क्वेश्चन को छोड़ ही आए थे एग्जाम के अंदर, तो छोड़ना नहीं है भाई। देखो इसमें होगा क्या, थोड़ी देर में ले लूँगी मैं। देखो इसमें होगा क्या, P E N C I L, अपने पास है P E N C I L. तो एक चीज देख सकते हो, हमने ये देखा सी I L, उसने सी I L को उठाया बस और कुछ नहीं किया, और यहाँ पे लिखा है एल आई सी, मतलब सी I L को ऐसे पलट दो, ये एल यहाँ आ जाएगा, आई यहीं रहेगा, और सी इधर आ जाएगा, तो बन गया एल आई सी। और अब देखो कुल कितने थे, एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः थे, तो तीन तीन के सेट बन गया ना, तो एक तो लिख दिया एल आई सी इस पी ई एन की जगह, बाकी फिर तीन बच गए, वहां पे भी एल आई सी लिख दिया। सेम ऐसे यहाँ लिखना है, यहाँ कितने हैं, छः हैं, ठीक है, तो लास्ट के तीन उठाया, अब इसका अपोजिट ऐसे उल्टा कर देंगे, आर ई एस <coughs> बन जाएगा, तो आर ई एस लिख दिया। अब देखो है कितने, एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पर भी छः है, तो आर ई एस एक बार आ गया, अब दोबारा से क्या आ जाएगा, आर ई एस, कर लोगे ना, आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन भाई कोडिंग डिकोडिंग का पूछा जाता है और ये बिल्कुल इजी होता है, लेकिन बच्चे ऐसे क्वेश्चन को छोड़ आते हैं, है ना। चलो फिर एक और लिख लो। अगर रीजन को बोला जाता है, ठीक है, रीजन को ये बोला जाएगा तो पब्लिक को क्या बोलेंगे? रीजन को अगर S G D W double T बोला जाएगा तो आपने बताना है कि पब्लिक को क्या बोला जाएगा। तो कोडिंग डिकोडिंग है भाई, इसकी तो जितनी प्रैक्टिस करोगे, और बात करें नंबर सीरीज है, इसकी जितनी प्रैक्टिस करोगे तो प्रैक्टिस से ही चीज़ें आएंगी, है ना। कहते हैं ना कि practice makes a man perfect. तो ये चीज़ें देखो बता देती हूँ मैं इसमें क्या हो रहा होगा। हमने देखा आर से एस, तो इसमें कितना बढ़ रहा है, आर के बाद एस आता है, मतलब एक जुड़ गया, आर का नंबर अठारह, एस का नंबर उन्नीस, ऐसे ही ई का नंबर कितना होता है पाँच, जी का नंबर कितना होता है सात होता है, मतलब इसमें कितना जुड़ा जी, इसमें जुड़ा दो। ऐसे ही ए है, ए का एक नंबर, डी का चार नंबर, कितना जुड़ा तीन।
ठीक है? एस एस का नंबर कितना होता है? उन्नीस। डब्ल्यू का नंबर कितना? तेईस। कितना जुड़ा? चार। तो इसमें ऐसे जुड़ रहा है भाई, दो जुड़ रहा, एक जुड़ा, दो जुड़ा, तीन जुड़ा, चार जुड़ा, पाँच जुड़ा और छह जुड़ा। तो ऐसे ही इसमें जुड़ेगा भाई, एक करके पी में एक जोड़ो, पी का नंबर सोलह होता है, सत्रह किसका होता है? क्यू का होगा, ऐसे भी पी से अगला क्यू होता है। उसके बाद यू में दो जोड़ दो भाई, ठीक है, यू के बाद वी एंड डब्ल्यू, तो डब्ल्यू आ जाएगा। ऐसे ही बी में कितना जुड़ेगा? तीन, इसमें चार, इसमें पाँच और इसमें छः। बी का नंबर कितना? दो, दो में तीन जोड़ो, पाँच आता है और पाँच किसका होता है? ई का होता है, ठीक है, ठीक है। एल का नंबर, एल का नंबर होता है बारह। अब बारह में चार जोड़ो कितना आएगा? सोलह। सोलह किसका होता है? पी, ठीक है, पी का नंबर सोलह आ जाएगा। आई, आई का नंबर नौ, नौ में कितना जुड़ेगा? पाँच, थर्टीन, थर्टीन किसका? एम, मैं तेरा हीरो। सी, सी में छह जोड़ना है, सी का नंबर कितना होता है जी? सी का नंबर तीन होता है, छह में तीन जोड़ दिया नौ, नौ का आई, ठीक है, तो ये आ जाएगा आंसर, ठीक है भाई। तो ऐसे भी आ सकता है एक जुड़ा, दो जुड़ा, तीन जुड़ा, चार जुड़ा, कई बार तो सेम ही आ जाएगा कि दो दो ही जुड़ रहे हैं हर हर एक केस, केस में, है ना, या फिर तीन तीन जुड़ेगा, चार चार जुड़ रहा है, कई बार दो जुड़ रहा है, फिर चार जुड़ रहा है, फिर छह जुड़ रहा है, ये भी आ सकता है, या फिर रिपीट करेगा दो चार दो चार दो चार, ऐसे भी आ सकता है, ठीक है ना। तो इसकी प्रैक्टिस कर लेना भाई कोडिंग डिकोडिंग की, ठीक है जी। चलो आगे कर लेते हैं। अब मैं कुछ सीरीज का क्वेश्चन करवा देती हूँ एक आधा, ठीक है, सीरीज के क्वेश्चन देख लेते हैं किस तरीके से आएंगे। जैसे एक मान लो कि बिल्कुल आसान करवा देती हूँ पहले तो, ठीक है। एक आया हुआ था पेपर में पंद्रह, उसके बाद बाईस, अठारह, फिर चौबीस, फिर इक्कीस, फिर छब्बीस, फिर अगला पूछा हुआ था कि क्या आएगा, ठीक है जी। ये सवाल था और आपसे पूछा हुआ था कि बताओ अगला नंबर क्या आ जाएगा। तो इसमें करना क्या था, करना कुछ भी नहीं है, बिल्कुल एक चीज़ आपको इसमें दिख जाएगी कि हाँ इसमें हो क्या रहा है। तो इसमें एक चीज़ हो रही है, आपको दिख रहा होगा कि इसमें डबल सीरीज लग रही है। अभी क्या लग रही है, डबल सीरीज लग रही है। बाकी हरियाणा hssc वाले करते क्या है, आपको और भी ज़्यादा ईजी बनाने के लिए इसमें क्या कर देंगे, वो दो बार डैश दे देंगे। क्या दे देंगे भाई, दो बार वो आपको डैश दे देंगे कि आपको पता ही लग जाएगा कि इसमें हो क्या रहा है कि डबल सीरीज लग रही है, ठीक है ना। तो देखो भाई इस केस में होगा क्या, अब आप इसमें देख लो पंद्रह है, पंद्रह से अठारह हुआ, पंद्रह से अठारह, अठारह से इक्कीस, इक्कीस से चौबीस, क्यों क्यों तीन तीन जुड़ रहा है, पंद्रह में तीन जुड़ा अठारह, अठारह में तीन जुड़ा इक्कीस, इक्कीस में तीन जुड़ गया चौबीस। ऐसे ही वो दूसरा पूछ लेता तो बाईस में दो जुड़ा चौबीस, चौबीस में दो जुड़ा छब्बीस, छब्बीस में दो जोड़ दिया अट्ठाईस, कितना आ जाएगा जी, अट्ठाईस आ जाएगा। बताओ क्या ये चीज़ आगे समझ में, बिल्कुल ईजी थी ना ये तो, है ना। तो रीजनिंग में अगर हम बात करें तो चीज़ें तो बिल्कुल ईजी हैं। इसके अलावा भी घड़ी वाले क्वेश्चन भी करेंगे हम एक दिन, ठीक है। घड़ी वाला हो गया, डाइस वाला हो गया, जो पासे वाला है, ये सब भी करने वाले हैं, ठीक है। तो सीरीज का चलो एक अच्छा सा क्वेश्चन और दे देती हूँ। मान लो ये है आठ चार चार बताओ क्या आएगा? ऐसा क्वेश्चन अभी मैंने नंबर सीरीज वाला टॉपिक करवाया था आपको, उसमें डिस्कस भी किया था, है ना, उसमें मैंने डिस्कस करके बताया भी था कि इसका ऐसे बन जाएगा भाई। तो देखो भाई, बताओ कौन सा बच्चा बताएगा इसका कैसे बनेगा। बिल्कुल आसान है भाई, कुछ इसमें मुश्किल वाली बात नहीं है कि आप ना कर पाओ। देखो भाई, आपको एक चीज दिख रही है कि जो आठ है, आठ से चार हुआ, फिर चार से कुछ चेंज नहीं हुआ, सेम का सेम चार रहा, उससे फिर छः हुआ, फिर बारह हुआ। हम छः से बारह का तो अनुमान लगा सकते हैं कि इसका दो गुना हो रहा है, क्या हो रहा है, दो गुना हो रहा है, और चार से चार कितना हो रहा है, एक गुना हो रहा है, ठीक है। अब तो ये दिख जाएगा आठ से चार कितना हुआ, आधा गुना, कितना, आधा गुना हुआ। ये आधा, ये एक, ये दो, बीच में बच क्या गया, डेढ़ बच गया। तो क्या डेढ़ गुना होता है, चार का छः, क्या डेढ़ गुना होगा? अब चार का एक गुना करोगे तो चार, ठीक है, चार का एक गुना तो चार आ जाएगा, और चार का आधा गुना कितना आ जाएगा, दो, तो डेढ़ गुना बन गया, चार और दो छः। डेढ़ गुना और कैसे कर सकते हो, वन एंड हाफ ऐसे लिख सकते हो ना, टू वन जा टू, इसमें ये एक जोड़ दोगे कितना बन जाएगा, three by two. Three by two किसका निकालना था, चार का, तो काट दो ये दो, तीन दो नहीं छः, यहाँ से भी निकल जाएगा, ठीक है। अब हमने निकालना क्या है, आधा एक, इसके बाद यहाँ पे था डेढ़ और यहाँ था दो, अब आगे कितना निकलेगा, ढाई। कैसे, आधे में आधा जोड़कर एक, एक में आधा जोड़ा डेढ़, डेढ़ में आधा जोड़ा दो, दो में आधा जोड़ दिया ढाई आ जाएगा। तो बारह का ढाई गुना कैसे निकालोगे भाई, देखो दो तरीके हैं, एक तो पहले इसका दो गुना और फिर आधा गुना, दो और आधा ढाई आ जाएगा। तो बारह का दो गुना चौबीस और बारह का आधा छः, कितना आ जाएगा तीस। मानते हो इस बात को तो ना। और किस तरीके से निकाल सकते हो, ढाई को खोल लो भाई, दो दूनी चार और एक पाँच, पाँच बटे दो किसका, बारह का, काट दो छः, फाइव सिक्स जा थर्टी, इस केस में भी तीस आएगा। आना तीस ही है, किसी भी तरीके से निकालो, दो करके फिर देखो ढाई गुना कैसे करोगे, पहले दो गुना कर लो और फिर क्या हो जाएगा, आधा गुना हो जाएगा, ढाई गुना हो जाएगा, ठीक है। या फिर क्या कर लोगे, टू एंड हाफ ऐसे खोल लो इसको, पाँच बटे दो, पाँच बटे दो किसका, बारह का, काट दोगे छः पे कटेगा और छः को पाँच से कर दोगे कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा, कितना, तीस आ जाएगा, ठीक है। और कल आपकी भाई इसी चैनल पे क्लास रहने वाली है, किसकी, दीवान सर की, ठीक है। तो कल दीवान सर की क्लास रहेगी भाई सुबह दस बजे, ठीक है भाई, कल सुबह दस बजे क्लास रहेगी सर की, ठीक है। तो सभी को आना है भाई, ठीक है ना, अच्छे से क्लास को आपने ज्वाइन कर लेना और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर भी करके आना, क्योंकि कल मैराथन क्लास लेने वाले हैं सर, करवा चौथ वाले दिन देख लो भाई, आपको गिफ्ट दे रहे हैं सबको, है ना। तो मैराथन क्लास रहेगी कल, दीवान सर लेंगे, ठीक है, कल सुबह दस बजे, पूरे दस बजे लेकर आएंगे वे कल सर हम, सर को हम, ठीक है ना। तो पूरे दस बजे जुड़ जाना कल मैराथन क्लास के अंदर, ठीक है। इसी चैनल पे रहेगी भाई डिवाइन स्टडी के ऊपर ही, ठीक है जी, चलो एक दो क्वेश्चन और करवा देती हूँ कि एक दो क्वेश्चन और कहाँ से बन जाएँगे। अब एक दिशा का सवाल आता है है ना, दिशा का सवाल आएगा, उसमें क्या होगा, देखो उसमें बस कुछ चीजें हैं जो समझने की है। मान लो कोई ए है, वो कहाँ गया, दक्षिण दिशा में गया, मतलब साउथ में गया, ठीक है, कितना चला, मान लो पाँच किलोमीटर चलता है। फिर वहाँ से उसने क्या किया, राइट टर्न लिया, राइट मतलब दाएँ जाएगा तीन किलोमीटर, फिर वहाँ से वापस से राइट जाएगा, ठीक है, दाएँ, कितना, पाँच किलोमीटर। अब सवाल वो कितने पूछेगा, दो सवाल पूछेगा इसमें, वैसे तीन सवाल भी पूछ सकता है। अब मैं देखो पूरा बता ही दूँगी क्या क्या सवाल पूछने वाला है। पहले तो देखो डायग्राम बनाओ इसका, बच्चों को डायग्राम में कंफ्यूजन होती है। दक्षिण में गया, साउथ में गया, मतलब वो नीचे आया होगा कहीं, मान लो इस पॉइंट पे था, यहाँ से नीचे आया, कितना चला जी, पाँच किलोमीटर। अब एक चीज सोचो, अगर वो दक्षिण में आएगा, नीचे की तरफ आएगा, मतलब जैसे वो अब आप हो, आपके सामने मैं खड़ी हूँ, तो मैं दक्षिण की तरफ हूँ, आपको इस तरह से करना है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको डायग्राम बना के सिखाया था ना कि यहाँ हमारा दक्षिण होता है, साउथ होगा, यहाँ हमारा नॉर्थ होगा, उत्तर होगा, यहाँ हमारा ईस्ट होगा, पूर्व, और यहाँ हमारा वेस्ट होगा, पश्चिम। ठीक है ना, कितना ये चीजें, तो नीचे की तरफ होगा ना दक्षिण, नीचे की तरफ होगा। तो मैंने एक चीज भी बताई थी, अगर तो वो दक्षिण की तरफ आ रहा है, उसके बाद वो जो भी टर्न लेगा, राइट ले रहा है या लेफ्ट ले रहा है, उसका अपोजिट करना है। अगर तो वो सीधे हाथ की तरफ मुड़ेगा तो आपने उल्टे हाथ की तरफ घुमा लेना है, उल्टे हाथ की तरफ मुड़ रहा है तो सीधे हाथ की तरफ घुमा दो, बस ये करना है। अब जा रहा है कहाँ, वो राइट जा रहा है तो लेफ्ट चला दो, हाँ नीचे है राइट तो उधर होता तो ये लेफ्ट में इधर आएगा, ठीक है ना, इधर आकर कितना आ जाएगा जी, तीन किलोमीटर आ जाएगा। कॉन्सेप्ट समझना है तो क्लास में डिस्कस किया था, बच्चे कर लेना। उसके बाद राइट, अब देखो अब इसका फेस ऐसे है, जैसे मैं खड़ी हूँ ऐसे है, अब इसको जाना है राइट, अब वो ये देखना कि उसने नीचे गया कि ऊपर गया, अब उसका फेस उधर है। अगर तो राइट साइड आएगा तो राइट हैंड ये ऊपर जाएगा, अगर तो वो लेफ्ट में जाता तो नीचे आता, तो राइट में जा रहा है ऊपर की तरफ जाएगा, कितना, पाँच किलोमीटर, पाँच उसके बराबर आ गया, पाँच मत करो इसको तीन कर लो, ठीक है, इसको तीन कर लो। अब इसके तीन सवाल बनेंगे। पहला सवाल तो ये कि बताओ अब वो कौन सी दिशा में जा रहा है, अब वो ऊपर की तरफ जा रहा है नॉर्थ में, तो अब तो वो नॉर्थ में जा रहा है, उत्तर में जा रहा है। दूसरा सवाल ये कि स्टार्टिंग पॉइंट से अब वो कौन सी डायरेक्शन में है, स्टार्टिंग पॉइंट से, प्रारंभिक बिंदु से वो कौन सी दिशा में है। प्रारंभिक बिंदु पे ये वाला क्रॉस बना लो, ठीक है ना, ऊपर जाता उधर तो नॉर्थ होता, नीचे आता तो साउथ होता, अब ये इधर कहीं है बीच में, है ना, ये इधर है हमारा वेस्ट और इधर साउथ, तो साउथ वेस्ट आ जाएगा, दक्षिण पश्चिम, साउथ वेस्ट दक्षिण पश्चिम, ठीक है ना, प्रारंभिक बिंदु से दक्षिण पश्चिम, स्टार्टिंग पॉइंट से साउथ वेस्ट। अच्छा, उसके बाद बात करें कि वो ये बोले कि शुरुआती बिंदु से अब वो कितनी दूरी पर खड़ा है, शुरुआती बिंदु से अब वो कितनी दूरी पर खड़ा है, तो उसके लिए क्या करेंगे भाई, यहाँ पे डायग्राम ये ऐसा बन जाएगा ट्रायंगल, नब्बे डिग्री का बन जाएगा ये, ठीक है। तो ये कितना है ये देखना है, ये कितना है, ये तो तीन है, ये तीन है तो ये तीन। अब हमें पता था ये तीन है, ये कुल पाँच है, तो ऊपर बच गया दो, ठीक है। ये पूरा पाँच था, हमें पता है ये तीन है, ये तीन, तो ये दो बच गया। अब ये दो है, ये तीन है और ये निकालनी है, ठीक है ना। तो हमें पता है क्या लगाओगे, पाइथागोरस थ्योरम, मतलब ये एच का स्क्वायर, ये पी का स्क्वायर और ये बी का स्क्वायर होता है ना। तो एच का square is equal to P का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, लंब वाला जो सवाल आप करते हो, है ना। एच हमें निकालना है तो कर दो भाई एच का स्क्वायर। पी अपने पास कितना है, ये तीन का स्क्वायर कर दो और वो दो का स्क्वायर कर दो। तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार, ठीक है। नौ और चार कितना आ जाएगा, तेरह। तेरह है एच का स्क्वायर, तो एच की वैल्यू क्या आ जाएगी, रूट तेरह। एच की वैल्यू आ जाएगी रूट तेरह। तो उसमें वो ये भी पूछ सकता है कि कितने दूरी पर वो खड़ा है, ठीक है। तो ये आज की रिवीजन क्लास, पहली रिवीजन क्लास थी भाई, ठीक है ना। कोई भी आप एग्जाम दे रहे हो, चाहे वो ग्राम सचिव का होगा या फिर अभी पुलिस का जो मेल कांस्टेबल का होने वाला है, दुर्गा शक्ति का है, कोई भी है, ठीक है ना। तो हमारी रेगुलर क्लास वैसे भी चल रही है और ऐसे भी आपको मिल रही है, ठीक है। उसके अलावा डिवाइन स्टडी अपनी एप्लीकेशन है भाई, कौन सी डिवाइन स्टडी अपनी एप्लीकेशन भी है, जो चैनल का नाम है वही अपनी एप्लीकेशन है। और इस पे आप जाओगे कि कोर्सेज आप ले सकते हो, अगर आपको ग्राम सचिव की तैयारी करनी है या फिर अभी आपको दुर्गा शक्ति का है, उसमें आप भाई कोर्सेज परचेज कर लो, बिल्कुल नॉमिनल रेट है, कोई भी ज़्यादा रेट भी नहीं है। अपना पूरा कोर्स है वो छः सौ निन्यानवे का है भाई, ठीक है। जिसमें आपको क्या मिलेगा, रीजनिंग, मैथ्स, मैथ्स दोनों एडवांस भी और अरिथमेटिक भी। उसके अलावा हरियाणा जीके, इंडिया जीके, है ना। उसके बाद करंट अफेयर्स, डेली करंट भी आ रही है और पहले की प्रीवियस करंट भी आपको मिल जाएगी। उसके अलावा कंप्यूटर है, इंग्लिश है, साइंस है, ठीक है। तो सभी सब्जेक्ट्स आपको मिल जाएंगे। एक सेकंड भाई, तो आप उसको भी एक बार ओपन करके देखना, ठीक है, आपको मिल जाएगा वहाँ पर। सर ये देखना क्या हो गया, कैसे क्लास चल रही है? नहीं वो बटन दब गया कोई, ओबीएस पे जाके वो हो नहीं रहा। अच्छा ठीक है। <laughs> चलो ठीक है भाई, तो अब अगली क्लास में मिलेंगे और अपनी तैयारी करते रहना भी। और कल मिलेंगे, पहले तो कल तो आपको दीवान सर मिलने वाले हैं, ठीक है, और वो लाइव आएंगे मैराथन क्लास लेकर सुबह दस बजे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं भाई, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिएगा डिवाइन स्टडी, ठीक है। Thank you so much.